तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्व सौ मार्क्स हिंदी के चैप्टर नंबर फाइव जो है कवित, जिसके लेखक है भूषण, के सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो आज के वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन घंटी को दबा लीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और दोस्तों इसके फर्स्ट वीडियो में हम लोग इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देख चुके हैं, तो अगर उस वीडियो को आप नहीं देखे हैं तो चैनल के प्ले लिस्ट में आकर देख लीजिएगा। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपका फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। यहाँ पे आपका फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, शिवाजी की तुलना भूषण ने किन किन से की है? यानी जो शिवाजी थे उनकी तुलना जो कवि भूषण थे वे किन किन से किए हैं। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। और दोस्तों ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपका 2013 में आया हुआ है, तो आपको अच्छी तरह से इसको याद कर लेना है। तो देखिए शिवाजी की तुलना भूषण ने इंद्र, राम, पवन, शंकर, परशुराम, दवांगनी, चीता, मृगराज, तेज तथा कृष्ण से किए हैं। यानी जो कवि भूषण हैं वे शिवाजी की तुलना जो है वे भगवान इंद्र से, भगवान राम से, पवन यानी हवा से, शंकर, परशुराम, दवांगिन यानी जो जंगल का आग होता है उससे, चीता से, मृगराज यानी शेर से, तेज यानी उजाला से तथा कृष्ण से किए हैं। तो आपको अच्छी तरह से इसको याद कर लेना है, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। चलिए हम लोग देख लेते हैं सेकंड क्वेश्चन, आपको समझ में आ गया होगा। देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या कहा जाए। सेकंड क्वेश्चन है, शिवाजी की तुलना भूषण ने मृगराज से क्यों की है? यानी जो शिवाजी हैं उनकी तुलना जो कवि भूषण है वे मृगराज यानी शेर से क्यों किए हैं। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। शिवाजी अपने युद्ध कौशल तथा वीरता के कारण शत्रु पक्ष के लिए एक हमेशा प्रबल चुनौती बने रहे हैं। यानी जो शिवाजी थे वे अपने शत्रु पक्ष के लिए सबसे बड़े चुनौती के तौर पर रहते थे, क्योंकि शिवाजी काफ़ी वीर थे। चूँकि भूषण उनके दरबारी कवि थे, और दोस्तों जो कवि भूषण हैं वे शिवाजी के दरबारी कवि थे, यानी जो शिवाजी थे उनके दरबार में रहा करते थे। अतः अपने आश्रयदाता की वीरता का प्रशंसा तथा उनका उत्साह वर्धन करते हुए वे उनकी तुलना बलशाली मृगराज अर्थात सिंह से करते हैं। और दोस्तों चूंकि जो कवि भूषण थे वे शिवाजी की दरबार में रहते थे, जिसके कारण जो शिवाजी थे वे जो कवि भूषण थे उसके आश्रयदाता थे, यानी जो शिवाजी थे वे कवि भूषण के आदरणीय थे, जिसके कारण जो कवि भूषण है वे उनकी वीरता की प्रशंसा करते हुए और उनकी उत्साह के लिए उनकी जो तुलना है वे मृगराज यानी शेर से करते हैं। तो आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देख लेते हैं थ्री क्वेश्चन। थ्री क्वेश्चन यहाँ पे दोस्तों, छत्रसाल की तलवार कैसी है वर्णन कीजिए। यानी जो छत्रसाल है, जो महाराज छत्रसाल हैं, उनकी तलवार कैसी है, हम लोगों का वर्णन करना है। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। कवि भूषण छत्रसाल के तलवार की तुलना प्रलयकारी सूर्य के तेज से करते हैं। यानी जो कवि भूषण है, यानी जो महाराज छत्रसाल हैं, उनकी तलवार की तुलना जो कवि भूषण है वे सूर्य की प्रलयकारी तेज से, यानी जो सूरज का जो रोशनी होता है, सूरज का जो प्रकाश होता है, उससे करते हैं। वह तलवार हाथियों के झुंड रूपी अंधेरे को फाड़ डालती थी। यानी जो महाराज छत्रसाल की जो तलवार थी वे हाथियों का जो झुंड होता था, हाथियों का जो समूह होता था, युद्ध में आप लोग देखे होंगे हाथियों की सेना होती थी, यानी जो हाथियों की सेना होती थी उसको क्या करती थी, फाड़ डालती थी, यानी उसको जो महाराज छत्रसाल से अपने तलवार से क्या करते थे, हरा देते थे। शत्रुओं के गले में नागिन की तरह लिपट जाती थी। और जो महाराज छत्रसाल की जो तलवार थी वे अपने शत्रुओं के गले में क्या करती थी, नागिन की तरह लिपट जाती थी। वह कालिका की तरह शत्रुओं के गले को काटकर मुंडों की माला बनाकर मानो महा महाकाल शिव अर्थात रुद्र के चरणों में आहुति दे रही है। और दोस्तों यहाँ पे जो कवि भूषण है वे कहते हैं कि जो महाराज छत्रसाल की जो तलवार है वे शत्रुओं की गले को इस तरह काटती थी जिस प्रकार जो माँ कालिका थी, यानी जो माँ काली थी, वे अपने तलवार से जिस प्रकार शत्रुओं की गले को काटते थे, उसी प्रकार जो महाराज छत्रसाल की जो तलवार थी वे भी शत्रुओं के गले को काट कर जैसे लगता था जो महाकाल शिव है यानी जो रुद्र है उनके चरणों में क्या कर रहा है, आहुति दे रही है। वैसी जो महाराज छत्रसाल थे उनकी तलवार थी। और महाराज छत्रसाल की तलवार की तुलना जो कवि भूषण है वे सूर्य की प्रलयकारी किरणों से यानी तेज से किए हैं। तो आपको याद रखना है थ्री क्वेश्चन का आंसर, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देख लेते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे कवि भूषण क्या कर रहे हैं, तो यहाँ पे दोस्तों आपका जो बताना है नीचे लिखे अवतरणों का अर्थ स्पष्ट करें। यानी यहाँ पे जो पंक्ति दिया गया है उसको आपको अर्थ स्पष्ट करना है, यानी आपका व्याख्या करना है। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे आपको जो क है दोस्तों, लागती लपकी कंठ बैरिन के नागनी सी रुद्र ही रिझावे दे दे मुंडन की माल को। यानी जो यह पंक्ति है लागती लपकी कंठ बैरिन की नागनी सी रुद्रही रिझावे दे दे मुंडन की माल को, इस पंक्ति का हम लोग अर्थ बताना है। तो चलिए हम लोग इस पंक्ति का अर्थ देख लेते हैं। तो सबसे पहले आपको लिखना है दोस्तों, प्रस्तुत पंक्तियां भूषण द्वारा रचित कवित से लिया गया है। यानी जो यह पंक्तियां हैं यह कवि भूषण द्वारा लिखा गया है और जो आपका जो कवित पाठ है उसी से लिया गया है, जिसमें कवि भूषण महाराज छत्रसाल के तलवार की विशेषता बताते हुए कहते हैं कि हे राजन, आपकी तलवार शत्रुओं की गर्दन में नागिन की तरह लिपट जाती है। और इस पंक्ति के माध्यम से जो कवि भूषण है वे महाराज छत्रसाल की जो तलवार है उसकी विशेषता को बताते हुए कहते हैं कि हे महाराज छत्रसाल, जो आपकी तलवार है वे शत्रुओं की गर्दन में नागिन की तरह लिपट जाती है और रुद्र शिव को प्रसन्न करने के लिए उन्हें मुंडों की माला अर्पित करती है। और जो महाराज शिव है यानी जो महाराज रुद्र है उनको प्रसन्न करने के लिए उनको मुंडों की माला अर्पित करती है, जो आपकी तलवार है शत्रुओं की गर्दन को काट कर। तो आपको इस पंक्ति का अर्थ समझ में आ गया होगा। चलिए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट पंक्ति में क्या कह रहे हैं कवि भूषण। तो यहाँ पे जो नेक्स्ट पंक्ति है उनमें कवि भूषण कहते हैं, प्रतिभट कटक कटीले के काटी काटी कालिका सी किलकी कलेऊ देई काल को। प्रतिभट कटक कटीले केते काटी काटी कालिका सी किलकी कलेऊ देती काल को। तो दोस्तों इस पंक्ति का हम लोग अर्थ किस प्रकार से आपको बोर्ड एग्जाम में लिखना है। प्रस्तुत पंक्ति या भूषण द्वारा रचित कविता से लिया गया है, जिसमें भूषण महाराज छत्रसाल के विशेषता को बताते हुए कहते हैं, हे राजन आपकी तलवार प्रलयकारी है। और जो कवि भूषण है वे महाराज छत्रसाल के तलवार के बारे में कहते हैं कि हे महाराज छत्रसाल, जो आपकी जो तलवार है क्या है, प्रलयकारी है, जो शत्रुओं को समूह को संहार करती है। यानी जो शत्रुओं का जो भीड़ होता है, शत्रुओं का जो समूह होता है, उसको क्या करती है, संहार करती है। और ऐसा प्रतीत होता है जैसे काली को प्रसन्न करने के लिए प्रसाद प्रदान कर रही हो। और जब आप अपने तलवार से क्या करते हैं, शत्रुओं को संहार करती है, तो ऐसा प्रतीत होता है यानी ऐसा दिखाई पड़ता है जैसे आप जो माँ काली है उनको प्रसन्न करने के लिए प्रसाद प्रदान कर रहे हो। माँ काली को क्या कर रहे हो, प्रसाद प्रदान कर रहे हो, ताकि जो माँ काली है वे खुश हो जाए। तो दोस्तों इस पंक्ति के माध्यम से जो कवि भूषण है वे बताना चाहते हैं कि जो महाराज छत्रसाल है उनकी जो तलवार है क्या है, बहुत ही प्रलयकारी है और वह शत्रुओं के भीड़ को, शत्रुओं को क्या करती है, संहार करती है। यानी जो शत्रुओं का समूह होता है उसको क्या करती है, नष्ट करती है। और जब महाराज छत्रसाल अपने तलवार से शत्रुओं को नष्ट करती है तो ऐसा प्रतीत होता है जैसे जो माँ काली हैं उनको प्रसन्न करने के लिए क्या कर रहे हो, प्रसाद प्रदान कर रहे हो। तो दोस्तों यही था आपका चार मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन। और दोस्तों इसके बाद आपका समरी बच जाता है, तो आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा कि आप लोग समरी खुद से लिख लीजिएगा या आपको कराना पड़ेगा, तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम लोग महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सभी यानी पूरे बुक से देखने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन घंटी को दबा लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।